हेलो दोस्तों आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में आज हम सुन्दा सा पिलो कवर बनाना सिखेंगे तो वीडियो में एंट तक बने रहिएगा तो सबसे पहले हमने जिस भी पिलो का कवर बनाना है उसकी लैंट और वेट को इस तरीके से नाप लेना है चोकि यहां पर आ रही है 24 इंच बाई 16 इंच तो 24 में 1 इंच एड़ कर लिया है लैंट के लिए और 1 इंच एड़ कर लिया है वेट के लिए यह फ्रंट फैब्रिक है इसको हम इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे एक फोल्ड और कर लेंगे अब यहां पर देखिए हमें ओपन वाली साइड जो है यह आ रही है 12.5 इंच तो इसका मिड़ पॉइंच जो है हम निकाल लेंगे और इस तरीके से हमें नाप लगा लेना है औ और माक लगा लेंगे माक लगाने के बाद हमें सेम साइज का एक पेपर लेना है यह देखिए सेम साइज का हमने एक पेपर ले लिया अब इस पेपर को हम सैंटर से यूँ फोल्ड कर लेंगे फोल्ड कंज के बाद जो फोल्ड वाली साइड है यहां से देखिए हमने वन इंच पर माक लगाया आप यह जो यह वाली साइड है यहां से भी वन इंच उपर माक लगाया और इन दोनों पॉइंट को आपस में मैच करके हम इसकी कटिंग कर लेंगे लाइन लगाके लाइन लगारे के बाद आपको कुछ इस तरीके का पीस प्राप्थ होगा तो इस पीस के अकॉर्डिंग हमें चार रैड करलर के पीस कटिंग कर लेंए है देखिए हमने यहां पर फोर पीस कट कर लेंगे अब हम लेंगे फेसे front वाला हिस्सा, फ्रेंट वाले हिस्से पे हमने जो mark लगाया था, इस mark को हम थोड़ा सा dark कर लेंगे, ताकि इस का mark जो है हम लगा सके दूसरी side पर भी, इस तरीके से हमें दूसरी side पर ये mark लेके आना है, जो mark आया है बिल्कुल हलका साया है तो मैं इसे थोड़ा dark कर लेंगी इसी तरीके से उस side पर भी हमें mark लगा के इसे dark कर लेना है ऐसे line लगा लेनी है line लगाने के बाद देखिए हमने ये red piece इस तरीके से यहां पर रखके stitch लगानी है जो हमने लाइन इसी लिए लगाई है ताकि हमारा पीस टेडा मेडा ना हो और दूसरा पीस हम यहां पर रख लेंगे और स्टिच लगा लेंगे तो यह दो पीस स्टिच करने के बाद बाकी के दो पीस भी हम स्टिच लगा लेंगे सेम प्रोसेस से यहां पर और यहां पर तो दोनों पीस स्टेच करने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ आगे तो देखिए दोस्तों फ्रंट तो हमारा बन के तैयार हो अब हम बैक साइड के लिए दो पीस लेंगे चोड़ाई इनकी 17 इंच है दोनों पीस इसकी और इसकी लेंच जो है यहां पर यह है 23 इंच का और 17 इंच की चोड़ाई है यह पीस है 5 इंच का और 17 इंच इसकी चोड़ाई है तो देखिए जो बड़ा वाला पीस है क्योंकि यह कन्नी वाली साइड है तो एक इंच हम fold कर लेंगे वान इंच fold कर लेंगे और जो छोटा वाला piece है इसको हम बिल्कुल हलका हलका यूं किनारा सा fold कर लेंगे fold करने के बाद देखिए हमने ये fold कर लिया अब front हिस्सा हम यूं बिचाएंगे और उसके उपर सबसे पहले हम बड़े वाला piece बिचाएंगे सिलाई देखिए मेरे right hand side की तरफ आ रही है अब ये छोटा piece लेंगे इसकी सिलाई left hand की side आएगी और चाद तरफ stitch लगा लेंगे stitch लगाने के बाद इसे right side को turn कर लेंगे turn करने के बाद मैं आपको इसको pillow में लगा के दिखाती हूँ कि कैसा लगेगा ये अगर आपने यहां तक video देख लिया है तो चैनल को subscribe जूल कर लीजिएगा तो देखिए हमारा यहां तक pillow cover बनके तयार हो गया है back side की finishing करने के लिए दो काज बटन हम यहां पे कर लेंगे या teach button भी लगा सकते हैं तो front देखिए बिल्कुल बढ़िया सा बनके तयार हो गया है video आपको useful लगा हो तो like जोई कीजेगा ज़्यादा से ज़्यादा share कीजेगा और इसी तरिके के DIY वीडियो देखने के लिए चैनल को subscribe कर लीजिए